Good morning to all. आज अपन बात करते हैं archaebacteria की। archaebacteria को पृथ्वी पर सबसे पुराना जीवित जीव माना जाता है। वे मोनेरा समाज यानी मोनेरा जगत से संबंधित है और उन्हें बैक्टीरियाओं के रूप में वर्गीकृत किया गया है, क्योंकि माइक्रोस्कोप के नीचे देखने पर ये bacteria जैसे दिखाई देते हैं। इसके अलावा वे प्रोकैरियोटिक से पूरी तरह से अलग हैं। हालांकि वह यूकैरियोटिक के साथ थोड़ी समानताएं साझा करते हैं, लेकिन फिर भी ये बहुत सारी प्रोकैरियोटिक से भिन्नता भी प्रदर्शित करते हैं। इस कारण से ना तो इन्हें अपन यू के पूरी तरह से यूकैरियोटिक कह सकते हैं और ना पूरी तरह से प्रोकैरियोटिक कह सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं, ये बहुत कठोर परिस्थितियों में भी, जैसे समुद्र के तल, ज्वालामुखी छिद्रों में आसानी से जीवित रह सकते हैं और इसीलिए इन्हें एस्ट्रोफाइल के रूप में जाना जाता है। तो आप सोच सकते हैं कि जितनी भी विपरीत परिस्थितियां होती हैं उनमें ये archaebacteria जो होते हैं वो अपने आप को जीवित रख पाते हैं। हम बात कर लेते हैं इनकी स्ट्रक्चर की। तो archaebacteria का जो डायग्राम है आपके सामने है। बाद में कैप्सूल होता है, कैप्सूल आवरण होता है, सेल वॉल होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, साइटोप्लाज्म होता है, राइबोसोम इसमें प्रेजेंट होता है और इसमें एक फ्लैजेलम प्रेजेंट होती है। तो ये archaebacteria स्ट्रक्चर है। इसके बाद में इसके अंदर जो न्यूक्लियो जो इसमें डीएनए भी पाया जाता है। तो आप इसका डायग्राम देख सकते हैं, archaebacteria का डायग्राम किस तरह से है। बात करते हैं archaebacteria के लक्षण की। तो archaebacteria की महत्वपूर्ण विशेषताएं निम्नलिखित हैं। archaebacteria बाध्यकारी या ऐच्छिक आवासीय है। अब आप समझेंगे इसका मतलब क्या है। archaebacteria जो है वह ऐसे आवासों में पाया जाता है, यानी ऐसे हैबिटेट्स में मिलता है जहां पर नॉर्मल bacteria नहीं पाए जाते, यानी वह ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में पनपते हैं, यानी वहाँ पर ये पाए जाते हैं। और इसी कारण है, यही कारण है कि वह केवल मेथेनोजेनेसिस से गुजर सकते हैं, यानी वह सिर्फ और सिर्फ बाकी दूसरे bacteria इस मेथेनोजेनेसिस से नहीं गुजर पाते, लेकिन archaebacteria मेथेनोजेनेसिस से गुजर पाता है। archaebacteria की कोशिका झिल्ली लिपिड से बनी होती है, यानी इसकी कोशिका जो झिल्ली होती है वो किससे बनी होती है, लिपिड से। कठोर कोशिका भित्ति archaebacteria को आकार वो सहारा प्रदान करती है। ये हाइपोटोनिक स्थिति में कोशिकाओं को फटने से बचाती है, क्योंकि आप सोच सकते हैं कि जब समुद्र की गहराइयों में archaebacteria रहता है या किसी ज्वालामुखी के छिद्रों में archaebacteria रहता है, तो इतने टेम्परेचर, इतने दबाव पर जब ये सर्वाइव कर रहा है, तो आप सोचें कि उनकी इस कोशिका भित्ति पर हाइपरटेंशन यानी बहुत ज़्यादा भित्तीय दाब लगता है और भित्तीय दाब लगने की वजह से उनकी कोशिकाएं फटने की चांस बन जाते हैं, लेकिन फिर भी ये फटता नहीं है, क्योंकि ये क्या होता है, हाइपोटोनिक होता है और ये किसी विपरीत परिस्थिति से अपने आप को बचाने की इसके पास क्षमता होती है।
कोशिका भित्ति स्यूडोम्यूरिन से बनी होती है, जो archaebacteria को लाइसोजाइम के प्रभाव से रोकती है। लाइसोजाइम मेजबान की प्रतिरक्षा प्रणाली द्वारा जारी एक एंजाइम होता है। अब लाइसोजाइम क्या होता है? लाइसोजाइम जैसे मान के चलो archaebacteria ने किसी दूसरे के ऊपर अटैक किया, यानी दूसरे होस्ट के ऊपर उसको गया, लेकिन वहाँ पर लाइसोजाइम एक्टिवेट होगा और वह इसको bacteria को मारने की कोशिश करेगा। लेकिन इसके पास क्या पाई जाती है? कोशिका भित्ति, जिसमें स्यूडो म्यूरिन की बनी होती है। इसी कारण से जो archaebacteria होता है उसमें लाइसोजाइम का प्रभाव नहीं हो पाता। इसी कारण से जो ये क्या होता है, रोगजनक bacteria की कोशिका दीवार को घोल देता है। न्यूक्लियस मिलता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम मिलती है, माइटोकॉन्ड्रिया मिलता है, लाइसोसोम मिलेगा, क्लोरोप्लास्ट जैसी झिल्ली से बंधी अंग नहीं होते हैं। यानी आप ये बात समझ लें, कंपटीशन एग्जामों के लिए बहुत ज़रूरी है कि इसमें ना यानी न्यूक्लियस भी नहीं होता, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी नहीं होती, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता, लाइसोसोम भी नहीं होता, या फिर इसमें क्लोरोप्लास्ट भी नहीं पाया जाता, यानी झिल्ली से बंधे अंग इसमें नहीं होते। इस विभिन्न प्रकार के वातावरण में रह सकते हैं, इसीलिए इन्हें एक्स ट्रोफोफाइट कहा जाता है। वे अम्लीय और क्षारीय जल क्षेत्रों में और क्वथनांक के ऊपर के तापमान में भी जीवित रह सकते हैं। यानी जो हाई टेम्परेचर यानी 100 डिग्री बॉइलिंग पॉइंट होता है तो 100 डिग्री के ऊपर के टेम्परेचर पर भी ये जीवित रह पाते हैं। वे 200 से अधिक वायुमंडल के अधिक उच्च दाब पर भी आसानी से जीवित रह पाते हैं। तो आप सोचिए कि 200 टीएमवी का जो दाब है, यानी यहाँ पर एटमॉस प्रेशर जो है, एटीएम जो दाब है 200 का, तो 200 अधिक वायुमंडल के दाब में भी आसानी से जीवित रह सकते हैं। archaebacteria प्रमुख एंटीबायोटिक दवाइयों के प्रति उदासीन हैं क्योंकि उनमें प्लाज्मिड होते हैं जिनमें एंटीबायोटिक प्रतिरोधी एंजाइम होते हैं। प्रजनन की विधि अलैंगिक होती है जिसे बाइनरी विखंडन के द्वारा संपन्न किया जाता है। यानी यहाँ इसमें जो रिप्रोडक्शन होता है वह असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है।